लगातार जारी है। हिट एंड रन मामले में नए कानून का विरोध ड्राइवर कर रहे हैं। दूसरे दिन भी कई जिलों में बसों और ट्रकों के पहिए थम गए हैं। यात्री बसें नहीं चलने से यात्रियों को भी भारी परेशानी हो रही है। ईंधन की कमी के डर से पेट्रोल पंपों पर भारी भीड़ लगी हुई है। पेट्रोल डीजल भरवाने को पंप पर लोगों की भारी भीड़ है। बताया जा रहा है कि हड़ताल से पेट्रोल डीजल के साथ साथ फल और सब्जियों की सप्लाई भी प्रभावित हो रही है। हिट एंड रन मामले में कानून आ, के जो नए प्रावधान हैं उसके विरोध को लेकर देश भर में ट्रक ड्राइवर हड़ताल पर चले गए हैं और नतीजा यह है कि जगह जगह पर भारी वाहन सड़कों पर खड़े हो गए हैं। इसके चलते पेट्रोल डीजल सब्जी जैसी जरूरी चीजों की आवाजाही पर असर दिख रहा है। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत करीब दस राज्यों से पेट्रोल डीजल पंप ड्राई होने की खबरें आ रही हैं, जिसके चलते पेट्रोल पंपों पर लोगों की लंबी कतारें देखी जा रही हैं। फल, सब्जी, दूध और खेती के सामानों की सप्लाई प्रभावित हो रही है। आपको बता दें कि नए सड़क कानून के विरोध में हड़ताल का आह्वान All India Motor Transport Congress के द्वारा किया गया है। इसके समर्थन में तमाम व्यावसायिक वाहनों के संगठन उतर आए हैं। ए I am T C की मांग है कि सरकार ने हिट एंड रन केस में जो दस साल की सजा का प्रावधान किया है उस पर दोबारा से विचार किया जाना चाहिए। तो लगातार हम आपको तस्वीरें एक के बाद एक दिखा रहे हैं। बारह तस्वीरें इस वक्त आपकी स्क्रीन पर, जहां पर सिर्फ लोकेशन बदली है, हालात वही के वही। भोपाल, झाबुआ, बैतूल और पन्ना, विदिशा, देपालपुर, खंडवा, धार, कटनी, सागर, मुरैना और इंदौर की ये तस्वीरें हैं। हर जगह पर आलम एक ही, विरोध प्रदर्शन, नारेबाजी। और इसी के साथ ये छह तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। रायपुर, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर, कोरबा, महासमुंद की तस्वीरें हैं और यहां पर भी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, नारेबाजी की जा रही है, कानून को वापस लेने की मांग की जा रही है। यात्रियों को भारी परेशानी हो रही है। सुरक्षा बलों ने यहां पर मुस्तैदी से मोर्चा संभाल लिया है। किसी भी तरीके की अप्रिय घटना से निपटने को लेकर पुलिस चाक चौबंद है। और इसी के साथ ये जो नए कानून के प्रावधान हैं इसको वापसी की मांग की जा रही है। लगातार लोगों को भारी परेशानी हो रही है क्योंकि जो जरूरी वस्तुएं हैं उनकी सप्लाई भी प्रभावित हो रही है। सब्जी, दूध, पेट्रोल, डीजल ऐसी तमाम ये आवश्यक चीजें हैं जिनकी सप्लाई बुरी तरह से प्रभावित हुई है। सब्जियों के दाम कई मंडियों में दोगुने तक पहुंच गए हैं। कृषि का इसके साथ जो रसोई है उसका बजट बिगड़ रहा है। और दूसरी तरफ जो ड्राइवर हैं उनका ये कहना है कि इतनी भारी भरकम जुर्माना राशि है, अगर हमारे पास इतनी ही राशि होती तो हम ड्राइविंग का काम ही क्यों करते, हम कोई अपना बिजनेस व्यापार करते। तो दोनों तरफ से अपनी अपनी मांग है। सरकार का कहना है कि इस तरीके के कानूनों से लापरवाही से जो लोग ड्राइविंग करते हैं ऐसे मामलों पर अंकुश लगेगा।
एक्सीडेंट होने पर जो मरणासन्न स्थिति में छोड़कर भाग जाते हैं, ऐसे ड्राइवर पर लगाम लगेगी और वो आ, किसी अधिकारी को, किसी पुलिस कर्मचारी को सूचना देकर वहां से निकलें। अगर नए जो कानून में प्रावधान है उसमें साफ तौर पर यही कहा गया है कि दुर्घटना होने के बाद अगर जो ड्राइवर है वो किसी पुलिस अधिकारी को सूचना देकर या मजिस्ट्रेट को सूचना देकर नहीं जाता है तो उसके खिलाफ दस साल कैद की सजा होगी। खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता शब्बीर जुड़ रहे हैं। शब्बीर, लगातार विरोध प्रदर्शन की तस्वीरें हम कल से देख रहे हैं, सवाल अभी भी वही बना हुआ है कि सरकार तो कहती है कि जनता के फायदे के लिए कानून है, जनता की सलामती के लिए कानून है, लेकिन जनता को ये समझ नहीं आ रहा।
देखिए, परिवहन मंत्री से कुछ देर पहले हमारी बातचीत हुई है उदय प्रताप सिंह से, तो उनकी तरफ से यही कहा गया कि एक भ्रम की स्थिति ड्राइवरों के अंदर भी बनी हुई है और ये कानून जो लाया गया है, नया कानून हिट एंड रन का, वो कहीं से भी किसी के लिए भी गलत नहीं है।
हम्म हम्म
लेकिन दूसरी तरफ बात की जाए तो राजधानी भोपाल में अधिकतर जो बसें हैं उनके पहिए जो हैं वो पूरी तरीके से थम गए हैं। I S B T के दफ्तर की ये तस्वीर हमारे कैमरा पर्सन विजय दिखा रहे हैं, जहां पर आप देखेंगे कि ड्राइवर अभी इस वक्त ठंड है तो हाथ तापते हुए नजर आ रहे हैं। और दूसरी तरफ आप बसों की तस्वीर देख सकते हैं जो पिछले दो दिन से कहीं पर भी नहीं निकली है, यानी दूसरे जो जिलों के लिए चलती, चाहे छिंदवाड़ा की बात करें, जबलपुर की बात करें या आसपास के तमाम जिलों की बात की जाए तो वो रुकी हुई। कई मेरे साथ ड्राइवर हैं, उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि क्या चल रहा है उनके दिमाग में इस वक्त। भैया, क्या लग रहा है, कब तक हड़ताल खत्म होगी, क्या लंबी चलेगी?
कुछ कह नहीं सकते भैया कब तक चलेगी। हम लोग तो बैठे हुए हैं यहाँ पे आराम से, तीन चार दिन से आग ताप रहे हैं, खाने पीने की व्यवस्था नहीं है, बैठे हुए हैं।
लेकिन परिवहन मंत्री कह रहे हैं कि आप लोगों ने गलत उसको इंटरप्रेट कर लिया, यानी नियम कुछ और थे, आप लोगों के अंदर एक भ्रम की स्थिति बन गई कि आप जेल चले जाएंगे, दस लाख का जुर्माना ले लेंगे। बोलते कि वो तो जानबूझकर कोई करे तो तब के लिए, या फिर नशे में करे तो, ये तमाम चीजें उसको लेकर।
तो जी हाँ, दर्शाया कहाँ है कि नशे में की उन्होंने तो ऐसा एक्ट बनाया कि ऐसा होगा। ये कहाँ कहा, इसमें संशोधन कहाँ का कि ऐसा नशे में करोगे तो ऐसा होगा, ऐसा बोला कहाँ, कहीं बोला ऐसा?
लेकिन उनका कहना है कि कानून बना है उसके बारे में पहले से जान लें, फिर उसके बाद हड़ताल करें। आप लोग एकदम से हड़ताल पे चले गए बिना कुछ करे हुए।
पहले आपने बोला ना कि अगर ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, पहले बोला ना ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, तो हम लोग तो कुछ समझे।
नहीं शब्बीर, इनसे पूछिए, ये प्रावधान में लिखा गया है कि अगर ड्राइवर तेज और लापरवाही से गाड़ी चलाता है और उसके बाद अगर किसी की मौत हो जाती है और फिर वो पुलिस या मजिस्ट्रेट को जानकारी दिए बिना भाग जाता है, तब इस सजा का प्रावधान है, तब इस जुर्माने का प्रावधान है।
हम लोग अगर कानून पढ़ने वाले होते तो ड्राइवर का एक होते, कंडक्टर का।
अगर सूचना देता है तो नॉर्मली जो कार्रवाई है वो रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, परिवहन मंत्री ने भी बिल्कुल पवन, परिवहन मंत्री का भी यही कहना था। हमारे स्टूडियो से सवाल है कि उसके अंदर नियम के अंदर यह है कि अगर आप जानबूझ के करते हैं या तेज रफ्तार के कारण हादसा होता है और आप सहयोग नहीं करते, उसके बाद आप पर केस दर्ज होगा। ऐसा नहीं है कि सीधा आप पर केस ही दर्ज हो जाएगा, आपको जेल ही भेज देंगे और जुर्माना ही वसूल लेंगे।
अब इसको
जानबूझ के कौन करता है? जानबूझ के कौन करता है? जानबूझ के तो ड्राइवर मारता नहीं है किसी को। हाँ, बचाने की कोशिश हर को, कोई करता है। ड्राइवर की भी जान है, ड्राइवर की जान है कि नहीं है? कोई किसी को मारता नहीं है। ये।
कार चला, आप कार चला रहे, अगर कोई कुत्ता भी सामने आएगा तो आप ब्रेक लगाओगे, ऐसा नहीं कि आप कुत्ते पे चला। हम के हम लोग तो बस वाले, आप कार से बाइक है आपकी, बाइक से चलाओगे कुत्ता भी आएगा तो ब्रेक लगाओगे। कुत्ता तो ऐसा है नहीं, कोई जानबूझ के नहीं करता, कोई नहीं करता,
मतलब आप लोगों का ये कहना है कि जानबूझकर नहीं करता है कोई भी, अगर हादसे हो जाते हैं तो वो अचानक हो जाते हैं।
वो तो अचानक होता।
ठीक है शब्बीर, वापस आएंगे आपके पास।
अचानक हो जाता, कोई भी नहीं चाहता।
रायपुर का रुख करते हैं जहां से हमारी संवाददाता नेहा केशरवानी जुड़ गई हैं। नेहा, आ, क्या कुछ हालात हैं? क्या आ, जो समझाइश प्रशासन के द्वारा दी जा रही है ड्राइवरों पर, उसका कुछ असर दिख रहा है?
बिल्कुल, देखिए फिलहाल अभी तक तो इसका कोई असर यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि हालात जो है वो बिगड़ते नजर आ रहे हैं। इस वक्त मैं डुमरतराई के पेट्रोल पंप में खड़ी हूँ और यहाँ का नज़ारा आप देख सकते हैं। और यही हालात कई पेट्रोल पंप में हैं। कई पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए हैं, वहाँ पर पेट्रोल जो है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है और ऐसे में अब जो जनता को परेशानी है वो यहाँ पर उठानी पड़ रही है। क्यों भैया, पेट्रोल मिल रहा है यहाँ?
लाइन लगे बहुत टाइम से, देखो ना दो घंटा हो गया लाइन लगते, भीड़ है बहुत ज़्यादा, मिल जाएगा।
क्या बोल रहे हैं?
दे रहे, मिलेगा मिलेगा मिलेगा, देंगे।
मिलेगा, देंगे
आ गया लाइन में।
बिल्कुल। कई जगहों पर पेट्रोल पंप जो है वो बंद हो चुका है, इसलिए जो लोग हैं वो अब यहाँ पर पहुंच रहे हैं। क्योंकि भैया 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 कितनी आपूर्ति अभी, कितना दे पाएंगे?
मैक्सिमम दी तीन बजे तक के दे पाएंगे, उसके बाद बंद करना है।
क्यों क्यों नहीं मिल,
स्टॉक ही खत्म हो गया है, स्टॉक हमारे पास आ नहीं पा रहा है, जिसके चक्कर में हम दे नहीं पा रहे हैं और भीड़ है।
क्या बोला जा रहा है, क्या बोला?
स्टॉक अभी आ नहीं पा रहा है, वहाँ ऑर्डर ही नहीं लग रहा है हमारा जो यहाँ तक रीच हो पाए।
बिल्कुल, तो पेट्रोल जो है वो पंप तक यहाँ पर नहीं पहुँच पा रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे डिब्बा लेकर के लोग पहुँचे हुए हैं, डिब्बे में जो है वो पेट्रोल भरा कर ले जा रहे हैं और काफी ज्यादा भीड़ यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ, हर वर्ग के लोग हैं जो इकट्ठे हुए हैं। क्या लग रहा है भैया, मिल पाएगा?
मुश्किल लग रहा है मैम, अगर इस तरह का रहा आने वाले समय में तो हालात और खराब होंगे। अभी
क्या लगता है ये जो ड्राइवरों का हड़ताल है वो पर क्या बोलना?
नेहा, इसी बीच खबर आ रही है कि डूमरतराई के पेट्रोल पंप और ऐसे कई पेट्रोल पंपों पर पेट्रोल खत्म हो गया है।
इस पे केंद्र गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, अपने जो भी वो कानून निकाला है, एक बार विचार करना चाहिए उस पर, उस जिससे कुछ नियंत्रण हो पाए। बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, हमको काम पे जाना है और भी कई तरह के काम है, हमारे सारे ट्रांसपोर्ट के काम बंद हैं अभी, तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए इसमें।
बिल्कुल, आम जनता भी जो है वो अपनी राय यहाँ पर रखते नजर आ रहे हैं। फिलहाल ये सूचना है कि कई जगहों पर पेट्रोल जो है वो खत्म हो चुका है और पंप बंद कर दिए गए हैं। मैं जहां पर खड़ी हूं वहां पर बहुत सीमित मात्रा में ही पेट्रोल है, जहां पर एक मिनिमम पेट्रोल जो है वो इनको दिया जा रहा है। भैया, क्या परेशानी हो
मैडम बहुत परेशानी क्या बताऊं आपको, बहुत परेशानी है।
मिल रहा है?
पेट्रोल टाइम लग रहा है, तीन घंटे से खड़ा हूँ यहाँ पे।
तीन घंटे कैसे करेंगे, नहीं मिलेगा तो?
हम्म नहीं मिलेगा फिर देखेंगे, दुकान नहीं मिलेगा तो मैडम।
ठीक है ना, आप वापस लौटेंगे आपके पास। इसी बीच हमारे एक और संवाददाता कुमार इंदर हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
तो कई घंटे।
कुमार, किस तरीके के हालात, क्या तस्वीरें, जो प्रशासन समझाइश दे रहा है उसका क्या कुछ असर देखने को मिल रहा है?
देखिए, असर जो है वो अभी ज़मीन पर कहीं नज़र नहीं आ रहा है, आ, क्योंकि हालांकि यहाँ के कैबिनेट मंत्री राकेश सिंह ने पहले ही यहाँ के डिपोज को जो कह दिया था, ताकीद दे दी थी जिला प्रशासन को कि वो अपने अपने टैंकरों से पेट्रोल पंप पर जो है वो व्यवस्था करे।
हम्म
हालांकि कुछ पेट्रोल पंप पर अभी पेट्रोल मिल रहा है, लेकिन उसका असर क्या हो रहा है हड़ताल का, ये जानने के लिए हम लोग जबलपुर की सबसे बड़ी मंडी में यहाँ पर पहुँचे हुए समझने के लिए कि आखिर जो हड़ताल चल रही है उसका असर लोगों के खान पीन और घरों पर क्या असर पड़ने वाला।
हम्म
तो हम पहुंचे मंडी, यहीं पे लोगों से बात करेंगे। पहले एक आपको तस्वीर बता दें कि ये वो मंडी है जहां पर जो है आम दिनों पर पैर रखने के लिए जगह नहीं मिलती है, और आज देखो ये मंडी जो है ये पूरी तरह से सूनी पड़ी है।
जी हम्म
ये देखिए, ये दुकानें, ये थोक व्यापारियों की दुकानें हैं जहां पर हजारों टन जो है एक एक दिन में माल उतरता है, लेकिन आज ये देखिए बिल्कुल सूना, कह सकते हैं कि वीरान पड़ा हुआ है। मंडी के व्यापारियों से हम बात करते हैं कि क्या असर है हड़ताल का इस बार।
ये हड़ताल से तो बहुत फर्क पड़ गया है मंडी में, गाड़ियाँ नहीं आ रही हैं, इस वजह से माल और टाइट हो गया है और बिल्कुल बिक्री नहीं है बाजार में, ग्राहक ही नहीं आ रहा है।
हाँ। हम्म
सुबह से हम लोग बैठे हैं दो चार सौ रुपये का धंधा करके, बिल्कुल सन्नाटा पड़ा है।
हम्म।
बहुत फर्क पड़ गया है माल ना आने से जबलपुर मंडी के अंदर, इतनी भीड़ रहती है।
ठीक है कुमार, बने रहिए आप हमारे साथ। इसी।